संत रविदास जी ने 600 साल पहले बता दिया था कि वो कौन संत है। कमेंट्स बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। मैं Rahul Saini H R news पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम एक ऐसी भविष्यवाणी से पर्दा उठाने वाले हैं जो कि आपने पहले कभी नहीं देखी होगी। ये भविष्यवाणी संत रविदास जी ने 600 साल पहले ही कर दी थी कि आने वाला समय ऐसा होगा। आइए जानते हैं उस भविष्यवाणी के बारे में कि रविदास जी ने 600 साल पहले क्या बता दिया था। कहीं ये भविष्यवाणी कोरोना वायरस को लेकर तो नहीं की गई हो। अब देखना ही होगा क्या यह कोरोना वायरस के लिए थी या फिर किसी और महामारी के लिए की गई थी। चलिए सुनवाते हैं आपको कि उनकी क्या भविष्यवाणी थी। रविदास जी की पोथी से, भारत में अवतारी होगा जो अति विषमकारी होगा, ज्ञानी और विज्ञानी होगा, वो अद्भुत सेनानी होगा। जीते जी कई बार मरेगा, छदम देश में जो विचारेगा, देश बचाने के लिए होगा एक आह्वान, युग परिवर्तन के लिए चले प्रबल तूफान, तीनों ओर से होगा हमला, देश के अंदर द्रोही घपला, सभी तरफ कोहराम मचेगा, कैसे हिंदुस्तान बचेगा, नेता मंत्री और अधिकारी जान बचाना होगा भारी, छोड़ मैदान सब भागेंगे, सब अपने अपने घर दुपकारी। क्या यही सच में साबित हो रहा है? जैसे कोरोना वायरस से सभी अपने घरों में बैठे हुए, लॉकडाउन लगा हुआ है और नेता मंत्री अधिकारी को सबको जान बचाना बहुत भारी हो रहा है। आम जनता भी बड़ी दुखी हो रही है इस महामारी से। और इसमें आगे इन्होंने लिखा, जिन जिन भारत मात सताई, जिसने इनकी इसकी करी लुटाई, ढूंढ ढूंढ कर बदला लेगा, सब हिसाब चुकता कर देगा। चीन अरब की दूरी बनेगी, विध्वंसक ताकत उभरेगी, सभी तरफ संगीन लड़ाई, घाटे में होंगे ईसाई। इटली में कोहराम मचेगा क्योंकि इटली में बहुत ज़्यादा मौतें हो चुकी हैं। लंदन सागर में डूबेगा, युद्ध तीसरा प्रलंकारी, जो होगा भारी सहन हारी। भारत होगा विषय विजेता, भारत होगा विषयों का नेता, दुनिया का कार्यालय होगा, भारत में न्यायालय होगा, तब सतयुग दर्शन आएगा, संत राज सुख बरसाएगा। सहस वर्ष तक सतयुग लागे, विश्व गुरु भारत बन जागे। ये इन्होंने बहुत बड़ी अच्छी बात की है कि सतयुग के दर्शन आएंगे और एक संत राज करेगा। इन्होंने इस एक संत के बारे में किया गया, बताया गया है। जय गुरुदेव की जो भविष्यवाणी थी उन्होंने भी इसमें इसी तरह का वर्णन किया गया कि कोई महापुरुष आएगा। अब वो महापुरुष कौन होगा इसके बारे में अभी कुछ कहना उचित नहीं है। आगे आने वाला समय आपको ज़रूर बताएगा कि वो महापुरुष कौन होगा। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं।